एक वियाईपी की तरह कैसे बात करें आपको लोगों ने एक सब्द जरूर सुना होगा वियाईपी जब आप ये सब्द सुनते हैं तो आपके दिमाग में एक विचार जरूर आता होगा कि साध ये व्यक्ति बहुत ताकतवर पद पर बैठा होगा या फिर इस व्यक्ति के पास बहुत सारा पैसा होगा वियाईपी का अर्थ होता है वेरी इंपोर्टेंट पर्शन यानि कि एक ऐसा व्यक्ति जिसकी महत्वता बहुत अधिक है मगर महत्वता और ओहदा केवल पैसों से आता है ऐसा तो किसी ने नहीं कहा हालंकि हम अक्सार य यह देखते हैं कि जो व्यक्ति उचे ओहदे पर बैठे होते हैं वो काफी महत्यपोर भूंग का निभाते हैं और उनके पास पैसे भी अच्छे खासे होते हैं इसलिए हम सोचते हैं कि व्याईपी व्यक्ति कोई उच्छे पत पर बैठा एक पैसे वाला इंसान होगा मगर असल में VIP व्यक्ति कौन होता है? ये हम आपको बताते हैं. VIP व्यक्ति कोई भी हो सकता है. इन VIP व्यक्तियों की एक खास बात होती है कि उनके बोलने का अंदाज कुछ ऐसा होता है कि सामने वाले को ये लगता है कि उनकी महत्वता बहुत अदिख है. हमारी अगली तकनिक कुछ इसी परकार की होगी जैसे आप ये जान सकते हैं कि कैसे आप भी एक VIP वेक्त की तरह नज़र आ सकते हैं एक VIP की तरह नज़र आने के लिए कुछ चीज़े ऐसी भी होती हैं जिनको करने से आपको बचना चाहिए इन चीजों में सबसे उपर आता है किसी से ये पूछना कि वो क्या करते हैं हमें से ज़्यादा तर लोग जब किसी नए विक्ति से मिलते हैं तो हमारा दूसरा या तीसरा सवाल उसके कारी के बारे में होता है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जब हमसे हमारे नौकरी के बारे में पूछता है तो हम अकसर अपने जवाब को लेकर शंकोच महसूस करते हैं क्योंकि हर किसी की नौकरी बड़े बैंकर की तरह नहीं होती इसी कारण हमें ये मानकर चलना चाहिए कि सामने वाला व्यक्ति इस सवाल से आसाहज हो सकता इसलिए हमें आप क्या करते हैं सवाल को शीधा सीधा पूछने से बचना चाहिए इससे सामने वाले व्यक्ति को ऐसा लगना चाहिए कि आप उनके साथ बातचित करना चाहते हैं वो भी बिना इस बात की परवाह किये कि वो क्या करते हैं अब ये सवाल उठता है कि आप सामने वाले व्यक्ति की नौकरी के बारे में कैसे जान सकते हैं सामने वाले वेक्ति के काम के बारे में जानने के लिए आपको उनसे केवल यही पूछना है कि आप अपना अधिकतर समय कैसे बिताते हैं फिर वो वेक्ति अपनी सहजता के आधार पर अपने काम के बारे में आपको बताएगा अब आप ये सोच रहे होंगे कि तयब क्या क्या जब कोई आप से पूछे कि आप क्या करते हैं तो ध्यान रखें कि उस वक्त भी इसी सवाल का सीधा सीधा जवाब नहीं देना है उस इस्तिती में हमारे 25 वी तक्निक आपके काम आएगी हमारी 25 वी तक्निक ये कहती है कि जब आप से कोई ये पूछे कि आप क्या काम करते हैं तो आपका जवाब देने से पहले आप अपने आप से सवाल करें कि उस व्यक्ति को आप में क्या दिलचस्पी हो सकती है क्या वो आपके साथ वैपार करना चाहता है क्या वो आपका दोस्त बनना चाहता है या क्या वो आपका BF या GF बनना चाहता है इस आधार पर आप अपन करना चाहता है तो आप हमारे पहली बताएगे तक्नीक का इस्तिमाल करके एक वी आईपी की तरह बनने के लिए एक चीज और है जो आपके लिए काफी ज्यादा महत्यपूर है वो चीज है आपके अंदर की स्मार्टनेस लोग हमें अक्सर हम जितने स्मार्ट होते हैं उतना ही शब्दों को बदलिए ये एक सोची समझी बात है कि जिस व्यक्ति के पास सब्दों का संग्रे अधिक बड़ा होता है वो व्यक्ति अक्सर एक वुद्धिमान व्यक्ति के तोर पर देखा जाता है इसी कारण आम तोर पर जो भी सब्द इस्तमाल करते हैं उन्हें आप व्यक्ति के तोर पर उभर कराएंगे तो इसी के साथ समरी समाप्त होती हैं मिलते हैं अगले सीरीज में तब तक के लिए धन्यवाद